हालो फ्रेंड वेलकम टु जार्खंड एससी एड़ा फ्रेंड्स आज मैं फिर आप लोगों के लिए लेके आया हूँ एना लेजर सीरीज का यह लेक्चर फ्रेंड्स आप आज फिर रेडी हो जाईए टेस्ट देने के लिए इस टेस्ट का पैटर्न भी पिछले भार की तरह ह ही है इसमें नंबर अब कोईस्ट से 15 फुल मार्क से 45 यानि इच कोईस्ट थ्री मार्क के नेगेटिव मार्किंग है फ्रेंड्स इससे पहले मैं एनलाइजर सीरीज वन का टॉप 10 स्टुडेंट का नाम लेना चाहूंगा एनलाइजर सीरीज वन में टॉप किये थे उनका न टॉप 4 अस्टुडेंट जिन्होंने 40 प्लस स्कोर किया था उसके बाद जो अस्टुडेंट है वो 37 प्लस स्कोर किये थे उनके नाम है अनुदीप कुमार, पंकज कुमार, योगेस यादव, रामपुकार नोनिया, पंकज कुमार महतो फ्रेंड्स ये टॉप 10 जिन्होंने अच्छा स्कोर किया था एनलाइजर स्रीज 1 में, तो फ्रेंड्स आज आप लोग रेडी हो जाएए ये एनलाइजर स्रीज 2 का टेस्ट देने के लिए आप टाइम देता हूँ, मैं आप पेन पेपर लेके बैठ जाएए और ये इमानदारी से अपने आपको अन इसके बाद फिर ये टेस्ट दे ताकि आप अपने आपको अच्छे से एनलाइज कर पाएंगे, फ्रेंड्स आईए हम लोग फ्रस्ट कोईसंस के और आते हैं, पहला कोईसंस है बिरसा मुंडा का जन्म कहा हुआ था, ओप्संस है राची, उली हातु, चाइबासा या इन मे इसके कोई नहीं, तो आप मार्किंग कर लिजिए कि बिरसा मुंडा का जन्म कहा हुआ था, अब आईए हम लोग दूसरी कोईसंस के और चलते हैं, कि टाना भगत आंदोलन किस जन जाती से संबंधित था, ये जो टाना भगत आंदोलन हुआ था, वो किस जन जाती से आप सोच लिजिए, कि टाना भगत आंदोलन, किस जन जाती से संबंधित था, उमीद करता हूँ आप अंसर, आईए तीसरे कोईसंस के और हम दो चलते हैं, कि मयुराच्छी नदी का उद्गम अस्थल कहां है, पहला अप्शन से, त्रिकूट की पहाडी, मुंगेर, अमर कं या पारसनात पहाडी, आप इसके अंसर मार्क कर लिजे, मैं आपको टाइम देता हूँ, आईए अब हम लोग फॉर्स्ट थ्री कोईसंस के अंसर की और आते हैं, कि बिर्शा मुंडा का जन्म कहां हुआ था, तो फ्रेंड्स जो फॉर्स्ट कोईसंस है, उसका सही अंसर है अंसर है, आईए अब हम लोग फोर्ट नंबर क्वेसंस के और आते हैं, कि स्री सामेज सिखर जी को और कौन से रूप से भी जाना जाता है, फ्रेंड्स ये पूछा हुआ questions है इसके options है पारसनात पहाड़ी, केंडरी पहाड़ी, टेगोर पहाड़ी या फुल डुंगरी आप इसका आंसर सोच लीजिए मैंने पिछले वाले lecture में बताया था कि स्री सामेच सिखर जी को और किस रूप में भी जाना जाता है आई अब लबन लोग next questions की और आते हैं कि जहारखंड की दूसरी राजभासा कौन सी है संथाली, हिंदी, उर्दू, बंगाली और साथ में six number questions भी बता देता हूँ कि चांडेल देम किस नदी पर है स्वन डेखा नदी पर, बलाकर नदी पर, कौनार नदी पर या मयूराच्छी नदी पर आप ये तीनों का आंसर कर लीजे उमीद करता हूँ अभी तक आपने मार्क कर लिया होगा अब आईए इसके आंसर की और हम दोग चलते हैं आईए अब हम आंसर देखते हैं कि स्री सामेच सिखर जी को और किस रूप में भी जाना जाता है तो ये पारसनाथ पहाड़ी को ही स्री सामेच सिखर जी के नाम से जाना जाता है याद किजी फिसले लक्षर में मैंने बताया था कि पारसनाथ जो है पहाड जो है वो किसलिए फेमस है तो वहाँ सिखर जी जैन मंदीर है इसलिए ये फेमस है इसलिए इसको दूसरा नाम जो है स्री सामेच सिखर जी बोला जाता है ठीक है आईए अगले कोस्टिंस के और कि जारखंड की दूसरी राजभासा कौन सी है तो वह है उड़दू और चांडिल देम किस नदी पर है तो ये स्वन रेखा नदी पर है तो आप आपको मार्किंग कर लिजे कि आपने कितने यी आंसर दिये है आईए भंदुग नेस्ट कुस्टिंस की और आते हैं कि तिलैया म जारखंड का निर्मान किस नदी पर किया गया है आपके पास बराकर नदी कोनार नदी स्वन रेखा नदी और बुकारो नदी आप इसका अंसर सोच लिजे चलिए नेक्स्ट कुस्टिंस की और आते हैं कि जारखंड पार्टी की अस्थापना कब एवं किसकी नेत्तिर्त मे हुई थी ओप्शन से आपके पास उननीच सी कावन रामान नंतिवारी, उननीच सो पजपन गया मुंडा, उननीच सो साथ सीबु सारेन और उननीच सो उन्चास जैपाल सिंग मुंडा आप इसका आंसर सोच लिजे नेक्स्ट क्वेशन के और आते हैं कि पलामू में अठार सो संतावन के विद्रों का नियत्ति किस ने किया आप्सेंस हैं राजा अर्जून सिंग दे, निलांबर एवं पितांबर ने, सुरेंदर साही ने और सीधु का नूमर मुने तो आप इसका सही आंसर आप मार्क कर लिजे उमीद करता हूँ आप आंसर दे चुके होंगे अब आईए इसके आंसर क्यों राते हैं चल ये 7 नंबर क्वेशन का अंसर है कि तिलाया बांध का निर्मान किस नदी पर किया गया है तो इसका सही आंसर है बराकर नदी और जारखन पार्टी के स्थापना कब एवं किस के दुआरा किया गया था तो इसका सही आंसर है कि 1949 में ये जैपाल सिंग मुंडा के दुआरा किया गया था और जो नाइन नंबर क्वेस्टन्स है कि पलामू में 1857 के विद्धरों का नित्ति तो किस ने किया था तो इसका सही अंसर है निलांबर एवं पितांबर ने आई अब हम लोग अगले कुशिंस के वर आते हैं कि विद्धान सभाहे तू कुल सदक्सयों की संख्या कितनी हैं आपके पास 1500, 100, 180, 84 उसके बाद 11 नंबर क्वेस्टन्स है कि लोग सभाहे तू कुल सदक्सयों की संख्या कितनी हैं इसकी options है 12, 13, 14, 15 यानि कि ये दोनों questions में आपको बताना है कि विधान सभा है तू जारखंड में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है और लोग सभा है तू कुल सदस्यों की संख्या कितनी है जारखंड से और last questions है इसमें कि जनसंख्या की दृष्टी से सबसे बड़ा परमंडल कौन सा है आपके पास उत्री छोटा नाकपूर, दच्छनी छोटा नाकपूर, पलामू एवं कुलहान तो आप ये तीनों questions का answer मार्क कर लिजिए कि विधान सभा है तू कुल सदस्यों की संख्या कितनी है लोग सभा है तू जारखंड से कुल सदस्यों की संख्या कितनी है और जनसंख्या की दृष्टी से सबसे बड़ा परमंडल कौन सा है उमीद करता हूँ कि आप answer दे चुके होंगे आईए मैं आप इसका answer बता देना चाहता हूँ कि विधान सभा है तू कुल सदस्यों की संख्या है 82 और लोग सभा है तू जारखंड से कुल सदस्यों की संख्या है 14 और जनसंख्या की दृष्टी से सबसे बड़ा जो परमंडल है वो है उत्री छोटा नाकपूर अब आपने आपको आप मार्क कर लिजए कि आपने कितने सही answer दिये हैं और कितने गलत तो आईए अब हम लोग next questions क्यों राते हैं last three questions आप बचे हुए हैं यह है आपके स्क्रीन पर questions कि जारगंड की प्रथम महीला केविनेट मंत्री है options है जोबा मांजी दृपदी मूर्मू लक्षमीर सिंग और सावित्री पुत्री आप इसका answer सोच लेजिए next question भी मैं बता देना चाहता हूँ कि छेतरफल की दृष्टी से सबसे छोटा जिला कौन सा है इसके options हैं वोकारो, रामगर, धनबाद, हजारी बाग आप answer सोच लीजिए और ये आपके लिए last questions है जो computer से related है ये भी पूछा हुआ questions है जब ये computer का lecture नहा में लिया था तो उसमें ये आपको mark करके special बताया गया था कि ये questions पूछा हुआ है तो उमीद करता हूँ सबको याद होगा ये questions है window 8 में window में या desktop पर screen ततों के माध्यम से cycle करने के लिए निम्न में से कौन सी shortcut की परियुक्त की जाती है इसके options है F4, F6, F5, F10 तो आप उमीद करता हूँ अभी तक ये तीनो questions का आप answer दे चुके होंगे आई अब हम लोग इसके answer क्यों राते है आई अब हम लोग इसके answer क्यों राते हैं कि जारखन की प्रथम महिला cabinet मंत्री कौन है तो वो है जोबा माजी और जो अगला questions था कि छेतरफल की दृष्टी से सबसे छोटा जिला कौन सा है तो वो है रामगाड और जो last questions था कि window 8 में window में या desktop पर अस्क्रीन तक्तों के माध्यम से cycle करने के लिए कौन सा shortcut की का हम लोग use करते हैं तो उसका सही answer है function 6 यानि कि 6 की तो अब अपने आपको आप marks कर लिजिए कि कितने marks आपने गेन किये और जो भी आपने questions का गलत answer दिया है उसका negative marks भी आप माइनस कर लिजिए और आप final marks जो है वो comment box पर comment करें कि out of 45 आपने कितना marks गेन किया ताकि मैं भी यह आप लोगों को analyze कर पाऊंगा कि आपकी preparation कैसी चार रही है और इस video को आप ज़्यादा से ज़्यादा share करें इसको अपने तक ही सीमीत ना रखें आपने friends के साथ जितना ज़्यादा हो सके आप लेजिए से शेयर करें like करें subscribe करें all the best thank you